नमस्कार किसान भाइयों, फिर से स्वागत है आपका आपके ही चैनल, आपके ही यूट्यूब परिवार में। तो देखिए, कल से आज तक जो है बहुत सारे फ़ोन आए हैं ड्यूटी को लेकर के कि भाई प्याज पे ड्यूटी लग रही है कि नहीं लग रही है, या फिर पहले जैसे नो नो डाउट एमईपी तो ऑलरेडी लग चुकी है, ड्यूटी इस पर लगी कि नहीं लगी और प्याज निर्यात हो कितना रहा है। तो देखिए, सबसे पहले ड्यूटी के ऊपर भी चर्चा करेंगे, कितना जो है प्याज निर्यात हो रहा है वो भी आपको बताएंगे कि कल पहला दिन था, आज दूसरा दिन है, तो कितना प्याज जो है निर्यात हुआ है उसके ऊपर भी चर्चा कर लेंगे। साथ में देखिए इसका असर क्या आने वाला है, अगर ड्यूटी है तो क्या असर है और ड्यूटी नहीं है तो क्या असर है, और एमईपी एमईपी का जो है इस पर क्या असर पड़ने वाला है, तो इस चीज़ के ऊपर चर्चा करेंगे दोस्तों और किसान भाइयों। लेकिन चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, लगता हो शेयर के लायक है तो शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो देखिए, सबसे पहले ड्यूटी की बात करते हैं और एमईपी की बात करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले सर्कुलर की बात करते हैं। जो चार तारीख को जो सर्कुलर इशू हुआ है उसमें वैसे इन राइटिंग कुछ भी नहीं लिखा गया है जिसके अंदर हम लोग ये बात बोल सकें कि भाई एमईपी के ऊपर या फिर भाव के ऊपर किसी तरह की कोई ड्यूटी लगाई गई है, क्योंकि उस उस सर्कुलर के अंदर कुछ भी ऐसा लिखा हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। अब वो किसी चैप्टर में सेक्शन लिखे हुए हैं, सेक्शन उनके अंदर कहीं जाकर के होगा तो वो अलग बात है, लेकिन सर्कुलर के ऊपर जो है कहीं पे भी ऐसा दिखाई नहीं दे रहा है कि जब आप एमईपी के ऊपर अगर माल एक्सपोर्ट करते हैं, मतलब प्याज एक्सपोर्ट करते हैं, तो ड्यूटी उस पर लगाई जाएगी या फिर आपको ड्यूटी देनी पड़ेगी। तो इस तरह की किसी तरह की कोई खबर जो है अभी तक मेरे पास नहीं है सर्कुलर को देखते हुए। लेकिन अगर बॉर्डर की अगर बात करते हैं कि बॉर्डर की सिचुएशन क्या चल रही है, तो देखिए कल तक तो इस तरह की कोई खबर मेरे पास में नहीं थी कि जिसके अंदर जो है बॉर्डर के ऊपर ड्यूटी लगाई गई हो। लेकिन आज की अगर बात करते हैं तो आज कुछ बांग्लादेश साइड के सीएचए से जैसे बात की थी तो उनमें उन लोगों से बात करने से ये पता चला कि इसके अंदर जो है 40 परसेंट के करीब की ड्यूटी है। तो देखिए ड्यूटी अगर इसके अंदर लगी है तो अब अगर ड्यूटी लग चुकी है तो आपको ये पता अपने को मतलब आपको क्या मतलब मुझे भी और आपको भी ये समझना होगा कि ये ड्यूटी जो है किस तरीके से लगी। अब तरीके की अगर बात करते हैं तो सीधी सी बात है, जो समझ में आता है 40 परसेंट की ड्यूटी तो मतलब एमईपी पे 40 परसेंट शायद हो गया ये। लेकिन अगर ऑफिशियली अगर बात करते हैं कि ऑफिशियली जो है माल जो है माल के ऊपर ड्यूटी का कोई सर्कुलर या कोई नोटिफिकेशन वो मैंने डीजीएफटी की साइट पे भी नहीं देखा है और ना ही मुझे कहीं मिला है कि जिसके अंदर ये लिखा गया हो कि भाई एमईपी के ऊपर 40 परसेंट ड्यूटी लगाई जाएगी। लेकिन बॉर्डर से ये कंफर्म खबर आ रही है कि बॉर्डर के ऊपर बोला जा रहा है कि जो प्याज निर्यात जो किया जा रहा है उस पर 40 परसेंट की ड्यूटी लगाई जा रही है। लेकिन इस ड्यूटी का जो नोटिफिकेशन जो है मेरे पास बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन बॉर्डर की ये खबर है कि बॉर्डर पे 40 परसेंट की ड्यूटी बोला जा रहा है कि मतलब कि इंडियन कस्टम जो है 40 परसेंट ड्यूटी लेकर के इसको निर्यात कर रही है। ये बॉर्डर के सीएचए वगैरह बोल रहे हैं, लेकिन किसी तरह का कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन मेरे पास नहीं है। जो नोटिफिकेशन मेरे पास में है वो है एमईपी का, कि एमईपी को मद्देनज़र रखते हुए प्याज को जो है, प्याज का जो एक्सपोर्ट है, निर्यात जो है ओपन कर दिया गया है। लेकिन उसी एमईपी पे किसी तरह की ड्यूटी है इसकी खबर नहीं, लेकिन बॉर्डर से खबर कंटिन्यू है कि बॉर्डर पे यही बोला जा रहा है कि ड्यूटी जो है इस पे लगा दी गई है। तो देखिए, मैं इसके ऊपर वापस स्टडी कर रहा हूँ, मतलब जानकारी लेने की कोशिश कर रहा हूँ कि भाई रियल में ड्यूटी इसके ऊपर है या नहीं है। वैसे तो देखिए, कोई भी वहाँ का बॉर्डर का जो बंदा सीएचए वगैरह हुए वो कभी गलत नहीं बोलते हैं, क्योंकि उन्होंने जब बोला है तो निश्चित बात है ड्यूटी इस पर लगी हुई होगी। तो अब देखिए, अगर इस पर ड्यूटी अगर लगी हुई होगी तो फिर देखिए एक्सपोर्ट जो है इतनी ज़्यादा बड़ी मात्रा के अंदर जो है प्याज जो है निर्यात नहीं होगा। जिसको कोई इमरजेंसी होगी बांग्लादेश के अंदर वही प्याज को जो है ज़्यादा निर्यात करने की कोशिश करेगा। या फिर मान लीजिए जैसे मैं हूँ, मैं अगर किसी और देश से अगर प्याज मंगाता हूँ, वहाँ से समय लग रहा है और थोड़ा बहुत जो है रेट के अंदर वेरिएशन अगर कुछ आ रहा है और उसको पड़ता अगर बैठ रहा है तो वो ही निर्यात करेगा। बड़ी क्वांटिटी के अंदर जैसे पहले जो दिन में पचास पचास सौ सौ गाड़ियाँ पहुँचती थी, लगता नहीं है अगर ड्यूटी लगी हुई होगी तो इतनी गाड़ियाँ जो है बॉर्डर पे पहुँच पाएंगी और इतना ज़्यादा प्याज जो है निर्यात हो पाएगा। लेकिन अब ड्यूटी अगर लग चुकी है तो आपको भी पता है कि हर कोई निर्यात भी नहीं करेगा और सबसे बड़ी बात है मतलब निर्यात नहीं करेगा। और सबसे बड़ी चीज़ है बांग्लादेश वाले जो है आयात नहीं करेंगे, क्योंकि बांग्लादेश वाले मतलब कि इंपोर्ट नहीं करेंगे और भारत के जो एक्सपोर्टर हैं वो एक्सपोर्ट नहीं करेंगे, या फिर वही एक्सपोर्टर एक्सपोर्ट करेगा जिसका जो इंपोर्टर है उसको ये भाव जो है पड़ते खा रहे हों ड्यूटी वगैरह देने के बाद में। लेकिन मैं आपको फिर बोल देता हूं कि ऑफिशियल किसी तरह का कोई नोटिफिकेशन मेरे पास में नहीं है जिससे कि मैं आपको ये बात बोल सकूं कि सरकार ने पहले ही इस चीज़ के लिए बोल दिया था कि भैया एमईपी तो लगेगी लगेगी, साथ में आपको ड्यूटी भी पे करनी पड़ेगी। लेकिन बॉर्डर के हिसाब से आपको बोल रहा हूँ, बॉर्डर के सीएचए के हिसाब से जो एजेंट हैं वहाँ के एजेंटों के हिसाब से चालीस परसेंट ड्यूटी इसके अंदर लग रही है। तो ये चीज़ आप भी पता कर सकते हैं, जो एक्सपोर्टर हैं जो एक्सपोर्ट कर रहे हैं उनको इस चीज़ के बारे में पता होगा कि वो ड्यूटी दे, इंडियन कस्टम को ड्यूटी दे रहे हैं या फिर नहीं दे रहे हैं। तो अब देखिए, अब बात करते हैं तेज़ी के लिए कि ड्यूटी लगने के बाद में और एमईपी लगने के बाद में क्या बाज़ारों के अंदर अपने को तेज़ी देखने को मिलेगी या फिर नहीं मिलेगी। तो देखिए, अगर ड्यूटी लगी हुई रहेगी और ड्यूटी के साथ में मतलब एमईपी के साथ में ड्यूटी, उसके ऊपर अगर प्याज निर्यात होता है तो देखिए हल्की फुल्की तेज़ी देखने को अपने को मिल सकती है। जिस तरह की तेज़ी आप चाहते हैं वैसी तेज़ी देखने के चांस जो हैं कम हो जाते हैं, क्योंकि जब ड्यूटी इतनी इसके ऊपर लगेगी तो हर कोई निर्यात निर्यात करेगा नहीं, उधर कोई बांग्लादेश साइड के अंदर कोई आयात करेगा नहीं, तो मतलब कि बड़ी क्वांटिटी का काम जो है हो नहीं पाएगा। मतलब यूँ समझ सकते हैं कि छोटा मोटा छोटा मोटा काम चलता रहेगा, जैसे मेरे को अगर ज़्यादा ज़रूरत पड़ रही है, जो मैंने बोला कि अगर मैं किसी और देश से प्याज मंगाता हूँ और मुझे लगता है कि यहाँ से तो दो दिन, भारत से तो दो तीन दिन के अंदर ही आ जाएगा और थोड़ा बहुत प्राइस का वेरिएशन होगा, उतना ही जो है प्याज निर्यात होगा। इससे ज़्यादा प्याज निर्यात होना मुश्किल होगा, क्योंकि देखिए इतना महंगा प्याज बांग्लादेश वाले नहीं लेंगे, क्योंकि एमईपी आपको पता है 550 डॉलर की एमईपी है, उसके बाद में 40 परसेंट ड्यूटी है, तो मतलब कि निर्यात करना जो है मुश्किल हो जाएगा और बांग्लादेश वालों को आयात करना मुश्किल हो जाएगा। इसके इन चीज़ों को अगर देखते हैं तो बाज़ारों में जो है किसी तरह का कोई ज़बरदस्त असर जो है मंडियों के अंदर मेरे हिसाब से इसके अंदर आन, आना लगता नहीं है कि इतना कोई ज़बरदस्त इसके अंदर असर आएगा, क्योंकि जब ड्यूटी भी लगी रहेगी, एमईपी भी लगी रहेगी, तो निश्चित बात है कि वही क्वांटिटी की बात आएगी इसके ऊपर कि क्वांटिटी जो है निर्यात जो है कम होगी, और निर्यात अगर क्वांटिटी कम होगी तो तेज़ी के आसार भी इसके अंदर कम हो जाते हैं। नो डाउट एक्सपोर्ट के नाम पे जो है थोड़ी बहुत तेज़ी आपको देखने को मिल सकती है। अगर ड्यूटी नहीं है तो देखिए तेज़ी इसके अंदर बनती है, और अगर इसके अंदर ड्यूटी लगी हुई है तो निर्यात में बहुत ज़्यादा कमी देखने को मिलेगी। वही सोच सकते हैं कि थोड़ा बहुत माल जो है जाएगा, लेकिन फिर भी प्रेजेंट टाइम में अगर जो ड्यूटी लगा करके भी माल एक्सपोर्ट किया जा रहा है उसकी मात्रा आपको बता देते हैं कि कल पहला दिन था तो कल कितना माल गया था। तो कल की अगर बात करते हैं तो कल जो है छः ट्रक जो है बांग्लादेश निर्यात हुए थे, ड्यूटी लग करके। यही बोला जा रहा है कि प्याज के ऊपर ड्यूटी लग करके जो है प्याज कल जो है निर्यात हुआ था। आज की अगर बात करते हैं तो आज जो है आठ ट्रक निर्यात होने के लिए खड़े हैं, जो रात तक जो है सारे के सारे ट्रक जो है निर्यात हो जाएंगे। तो मतलब कि ड्यूटी लगने के बाद में भी जो है थोड़ा बहुत माल जो है अभी भी प्याज का निर्यात हो रहा है। अब देखना अपने को ये है कि इस ड्यूटी लगे हुए के अंदर कितने कितना माल जो है निर्यात होता है, क्योंकि कल पहला दिन था, आज दूसरा दिन है। ये तीन चार दिन के अंदर अपने को पता चल जाएगा कि कितना माल जो है निर्यात होगा, क्योंकि क्वांटिटी जब तक थोड़ी बहुत बढ़ेगी नहीं तब तक मंडियों में जो जैसी तेज़ी आपको चाहिए वैसी नहीं मिलेगी। लेकिन निर्यात के नाम से जो है तेज़ी तो बनती है, वो नेचुरल मंडियों के अंदर आ जाती है, हो सकता है आपकी मंडियों में आ भी चुकी हो। बाकी आगे की रिपोर्ट मैं आपको देता रहूँगा और कल तक मैं पूरा कंफर्म भी करूँगा कि इसका कोई सर्कुलर इशू हुआ है कि सर्कुलर मतलब बोल दीजिए, नोटिफिकेशन बोल दीजिए, इसका इशू हुआ है कि नहीं हुआ है। लेकिन साइट पे अभी तक किसी तरह का सर्कुलर नहीं है, लेकिन बॉर्डर पे ड्यूटी लगाई जा रही है और ड्यूटी लेकर के ही माल को निर्यात किया जा रहा है। तो चलिए बाकी इन्फॉर्मेशन जो है आपको कल देंगे, कल बताएंगे आपको कि इसके अंदर सिचुएशन आगे क्या चल रही है और निर्यात में बढ़ोतरी आई है या निर्यात में गिरावट आई है। तो अपडेट आपको मिलता रहेगा, चैनल से जुड़े रहिएगा और वीडियो यहाँ तक देख लिया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और लगता हो शेयर के लायक है तो दूसरे किसान भाइयों को वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय जवान, जय किसान, जय हिंद।